Hare Krishna, welcome to JagannathKitchen. आज की भोगा ऑफरिंग में जगन्नाथ जी के लिए बना रहे हैं इस्कॉन स्टाइल jimikand, जिसे सूरन भी बोला जाता है, Without Onion Garlic. बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है, तो इसको क्यों ना एक बार एक नए यूनिक फ्लेवर के साथ बनाया जाए इस्कॉन स्टाइल। यहाँ हमने jimikand 300 ग्राम लिया है, इसको एक बार धो लिया है और उसके बाद हाथों में हमें थोड़ा सा ऑयल लगाना है। उसके बाद इसका छिलका ऊपर से निकालना है, क्योंकि कभी-कभी इससे इचिंग होती है। तो हमेशा जब भी jimikand या कटहल को आप साफ़ करें तो ऑयल लगा लें हाथ पे। इसका छिलका निकालने के बाद इसको हमें मोटे-मोटे पीसेस में कट करना है और फिर हमें कुकर में इसको उबालना है। एक बार और मैंने इसको काटने के बाद धो लिया है। jimikand को डालेंगे और एक गिलास पानी डाल के थोड़ा सा नमक और हल्दी के साथ इसको हमें बॉईल करना है। एक सीटी लगानी है बस इसमें। और उसके बाद जैसे ही प्रेशर निकले ठंडा करना है jimikand को, तब तक हम तैयार कर लेते हैं इसके लिए टमाटर की प्यूरी। अदरक का टुकड़ा, दो टमाटर और एक हरी मिर्च लेनी है और प्यूरी तैयार करनी है। यहाँ पर जो हमारा jimikand है वो भी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बॉयल हो गया है। ठंडा होने दें। कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल लेना है और उसमें jimikand को करना है शैलो फ्राई। गैस का जो फ्लेम है वो हमें हाई रखना है और इसको बस इसी तरीके से उलट पुलट कर कर तब तक सेकना है जब तक गोल्डन ब्राउन इसका कलर ना हो जाए। बहुत ही यूनिक फ्लेवर का होता है, साथ में ही वेट लॉस के लिए ये बहुत ही हेल्पफुल रेसिपी है। तो आप वेट लॉस कर रहे हैं तो आप jimikand और सूरन को अपनी डाइट में ऐड करें। गोल्डन फ्राई होने के बाद में निकालना है। कढ़ाई में दो तेज पत्ते, एक बड़ी इलायची, सौंफ, जीरा, साबुत धनिया, थोड़ी सी हींग, कस्तूरी मेथी डाल के मसालों को भूनना है और उसके बाद इसमें ऐड करना है टमाटर की प्यूरी। टमाटर की प्यूरी को तब तक हमें कुक करना है लो मीडियम गैस पर जब तक इसमें से ऑयल अलग ना हो जाए। उसके बाद एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच पाव भाजी मसाला एवरेस्ट का, एक चम्मच जीरा मसाला, एक चम्मच सब्जी मसाला। मसाले एवरेस्ट के ही यूज़ में लें क्योंकि उसमें ऑनियन गार्लिक का इशू नहीं होता है। अच्छे से मिक्स करना है और मसालों के साथ अपनी ग्रेवी को अच्छे तरीके से लो मीडियम गैस पर तब तक पकाना है जब तक ऑयल अलग ना हो जाए। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि नमक हमने jimikand को उबालने के टाइम में भी ऐड किया है। जार में थोड़ा पानी डाल के उसको इसमें ऐड करेंगे और जो हमारी ग्रेवी है उसको हमें अच्छे से पकाना है। उसके बाद यहाँ पर आधा कप दही ऐड करनी है और इसको लगातार चलाना है, नहीं तो हमारा दही फट जाएगा। आप यदि खट्टा कम खाते हैं तो दही की मात्रा कम कर सकते हैं, लेकिन दही डालने से इसका एक बहुत ही यूनिक फ्लेवर आता है। साथ में इसमें क्रीम भी ऐड कर सकते हैं रिच फ्लेवर लाने के लिए। अब इसमें हमें अपने jimikand को ऐड करना है और उसको हमें आराम से पकने देना है। jimikand को कई जगह सूरन बोला जाता है। इसको चपाती के साथ या चावल के साथ कंज्यूम किया जाता है। थोड़ा सा नींबू डालेंगे, क्रीम डालेंगे, लगभग एक चम्मच, इसको मिक्स करेंगे और कितनी परफेक्ट और खुशबूदार हमारी jimikand ki sabji बनके तैयार हो गई है। धनिया डालें और उसके बाद में आती है भगवान जगन्नाथ जी को भोग अर्पण करने की बारी, तो तुलसी पत्र रखें।
जगन्नाथ जी को आप ऑफ़र करें, उसके बाद प्रसाद रूप में लें। प्रभुपाद जी बताते हैं भगवान के भक्त सभी प्रकार के पापों से मुक्त होते हैं, क्योंकि भगवान को अर्पित किया हुआ प्रसाद ही वो खाते हैं। यहाँ पर मैंने गार्निश के लिए और इसके ऊपर थोड़ी सी क्रीम डाली है और देखिए धनिया डालने के बाद भी ये कितनी सुंदर लग रही है और बहुत ही डिलीशियस बनके भी तैयार हुई थी। इसी तरीके की सात्विक रेसिपी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। हरे कृष्ण।